आज 30 जून है और 30 जून से रिलेटेड सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट कर्रेंट अफेयर को हम लोग पढ़ेंगे और उससे जुड़े हुए तथ्यों को भी समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने किस कार्यक्रम के तहत भारत को 500 मिलियन के ऋण को मंजूरी दी है? तो बता दें, स्टार्स कार्यक्रम के तहत विश्व बैंक ने भारत को 500 मिलियन के ऋण को मंजूरी दी है, यानी ऑप्शन बी सही है। 28 जून को विश्व बैंक ने घोषणा की है कि भारत में गुणवत्ता और स्कूल शिक्षा प्रणाली में सुधार लाने के लिए 500 मिलियन डॉलर लगभग 3700 करोड़ के ऋण को मंजूरी दी गई है। स्वीकृति ऋण से भारत के 6 राज्यों के 1.5 मिलियन स्कूलों में 10 मिलियन शिक्षक और 250 मिलियन स्कूली छात्र लाभान्वित होंगे। ये 6 राज्य कौन कौन से हैं? पहला है राजस्थान, दूसरा है केरल, तीसरा है मध्य प्रदेश, चौथा है उड़ीसा, पांचवा है हिमाचल प्रदेश और आखिरी छठा है महाराष्ट्र। स्टार्स कार्यक्रम क्या है? 1994 से इस कार्यक्रम ने भारत और विश्व बैंक के बीच एक लंबी साझेदारी स्थापित करने में मदद की है। इस कार्यक्रम के माध्यम से विश्व बैंक ने भारत सरकार को सभी के लिए शिक्षा प्रदान करने की दृष्टिकोण को अधिक लचीलापन प्रदान किया है। बता दें, भारत में स्कूल जाने वाले छात्रों की संख्या 2004-5 से 2018-19 के बीच 219 मिलियन से बढ़कर 248 मिलियन हो गई है। बता दें कि जो विश्व बैंक है, विश्व बैंक भारत शिक्षा अभियान में भी तमाम पैसे खर्च करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ रिपोर्ट के अनुसार यमन में 5 वर्ष से कम आयु के लगभग कितने मिलियन बच्चे कुपोषण का सामना कर रहे हैं? तो यहाँ पर सही आंसर है 2.4 मिलियन बच्चे, यानी ऑप्शन सी सही है। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ ने 26 जून को कहा कि कोविड-19 महामारी के बीच लगभग 24 लाख बच्चे जो 5 वर्ष से कम उम्र के हैं, यमन में भूख और कुपोषण का सामना कर रहे हैं। बता दें कि यमन में 2015 से गृह युद्ध छिड़ा हुआ है। यह गृह युद्ध हौथी सशस्त्र आंदोलन और यमन सरकार के बीच 2015 से शुरू हुआ था। हौथी क्या है? हौथी वहाँ का एक सशस्त्र आंदोलन क्रांतिकारी संगठन है। दोनों धड़ों का यमन में आधिकारिक सरकार के गठन का दावा करते हैं। कौन? हौथी सशस्त्र आंदोलन और यमन सरकार जो है दोनों अपना आधिकारिक रूप से यमन पर शासन चलाने का दावा ठोकते हैं। बता दें कि वर्तमान में यमन की राजधानी सना में हौथी सशस्त्र बलों का नियंत्रण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलावी के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका सही आंसर है लजरस चकवेरा को। तो ऑप्शन सी है, लजरस चकवेरा को मलावी के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। बता दें कि मलावी दक्षिण अफ्रीका में स्थित एक देश है। इसे पहले न्यासा लैंड भी कहा जाता था। यह एक लैंडलॉक्ड देश है। कैसा? लैंडलॉक्ड। लैंडलॉक्ड उसे कहते हैं जिसकी सीमाएं किसी समुद्र तट से नहीं लगती हैं, उसे हम लैंडलॉक्ड देश कहते हैं। जैसे भारत है, भारत की सीमाएं हिंद महासागर से लगती हैं, इसलिए इसे हम लैंडलॉक्ड देश नहीं कहेंगे। लेकिन जिन देशों की सीमाएं समुद्र तट से नहीं लगती उसे हम लैंडलॉक्ड देश कहते हैं। तो मलावी जो है एक लैंडलॉक्ड देश है और इसकी जनसंख्या 18 मिलियन है। मलावी ने 6 जुलाई 1964 को यूनाइटेड किंगडम से स्वतंत्रता हासिल की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयरलैंड में नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो बता दें माइकल मार्टिन को आयरलैंड का नया प्रधानमंत्री चुना गया है। यह आयरलैंड की फियाना फिल पार्टी के नेता हैं। आयरलैंड की राजधानी क्या है? डबलिन है तथा यहाँ की मुद्रा यूरो है और यहाँ के राष्ट्रपति माइकल डी हिंग्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 जुलाई 2020 से किस राज्य में किल कोरोना अभियान शुरू किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। ऑप्शन ए सही है। मध्य प्रदेश सरकार ने 1 जुलाई से किल कोरोना अभियान शुरू करने का निर्णय लिया है। मध्य प्रदेश में कोविड-19 के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने सूचित किया है कि राज्य सरकार 1 जुलाई से किल कोरोना अभियान शुरू करेगा। यह एक डोर टू डोर सर्वे होगा। यह अभियान राज्य में प्रति 10 लाख लोगों पर कोविड-19 परीक्षण क्षमता को 2 गुना कर देगा। इस अभियान के तहत प्रत्येक दिन 10 से 15 लाख 15,000 नमूनों को एकत्र करने और उसके परीक्षण करने का लक्ष्य होगा। मध्य प्रदेश में रिकवरी करने का दर जो है 76.9% है, जो कि भारत में सबसे अधिकतम राज्यों में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया गया? तो इसका सही आंसर है 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया गया, यानी ऑप्शन सी सही है। सामाजिक आर्थिक नियोजन और नीति तैयार करने में सांख्यिकी के बारे में महत्व को बताने के लिए भारत में प्रत्येक वर्ष 29 जून को सांख्यिकी राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। बता दें, यह दिवस सांख्यिकी और आर्थिक नियोजन के क्षेत्र में स्वर्गीय प्रोफेसर प्रसन्न चंद महालनोबिस के उल्लेखनीय योगदान के सम्मान के रूप में मनाया जाता है। महालनोबिस का जन्म 29 जून 1893 में कोलकाता में हुआ था और इनकी मृत्यु भी कोलकाता में जून 1972 में हो गई थी। एक बता दें, महालनोबिस जो है भारतीय प्रथम सांख्यिकीविद थे जिसे विश्व में मान्यता प्रदान की गई थी। महालनोबिस दूसरी पंचवर्षीय योजना के सूत्रधार भी थे। दूसरी पंचवर्षीय योजना भारतीय अर्थव्यवस्था के महालनोबिस गणितीय विवरण पर निर्भर था। इन्होंने उद्योगों के भारी विकास पर ध्यान दिया। बाद में नेहरू महालनोबिस मॉडल भी आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया है? तो बता दें, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को मध्य प्रदेश के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। उन्हें यह अतिरिक्त प्रभार मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल लालजी टंडन का लखनऊ में इलाज चलने के कारण सौंपा गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं तथा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ICC के एलीट पैनल में किस भारतीय अंपायर को शामिल किया गया है? तो भारतीय अंपायर नितिन मेनन को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ICC के अंपायरों के एलीट पैनल में शामिल किया गया है। नितिन मेनन इसके पहले अमीरात ICC international panel of umpires का हिस्सा थे। उन्हें 3 टेस्ट और 24 एकदिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच और 16 T20 अंतर्राष्ट्रीय में अंपायरिंग का अनुभव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला प्लाज्मा बैंक किस राज्य में खोला जाएगा? तो इसका सही आंसर है दिल्ली। दिल्ली में देश का पहला प्लाज्मा बैंक खोला जाएगा, यानी ऑप्शन डी सही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मरीजों की जान बचाने के लिए प्लाज्मा बैंक की स्थापना की घोषणा की है। श्री केजरीवाल ने ऑनलाइन मीडिया कॉन्फ्रेंस में कहा कि यह बैंक अगले 2 दिन में काम करना शुरू करेगा।
मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार प्लाज्मा दान करने के लिए हेल्पलाइन शुरू करेगी। वह उनको प्रोत्साहित करेगी जो कोविड-19 से स्वस्थ हो चुके हैं और जिनको प्लाज्मा देना है। मुख्यमंत्री ने कहा कि दिल्ली सरकार ने कोविड-19 मरीजों पर प्लाज्मा थेरेपी का क्लिनिकल परीक्षण किया है और इसके परिणाम उत्साहजनक हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत कितने लाख लोग आज तक लाभान्वित हो चुके हैं? तो बता दें इसका सही आंसर है 35 लाख लोग प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत लाभान्वित हो चुके हैं, यानी ऑप्शन सी सही है, 35 लाख। हाल ही में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी ने अपने 5 वर्ष पूरे कर लिए हैं। इन 5 वर्षों में देश भर के शहरी क्षेत्र में अभी भी 1.12 करोड़ लोगों को घर चाहिए, जिसमें से 35 लाख लोगों को घर उपलब्ध करा दिया गया है। इस समय 65 लाख घर जो है निर्माणाधीन है, जिसमें 3.65 करोड़ लोग रोजगार प्राप्त कर रहे हैं। किसमें प्राप्त कर रहे हैं? ये जो घर बन रहा है इसी घर के तहत। सरकार ने 2022 तक योजना के तहत 1.12 करोड़ घर देने का लक्ष्य रखा है। ये था हमारा आज का प्रमुख करंट अफेयर। हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, कमेंट और शेयर करें, और अगर हमारे आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।